नमश्कार बच्चों में प्रयांका माथू राजस्तान सरकार और वेदानता के CSR इनिशेटिव इकक्षा में आप सभी का स्वागत करती हूं और हमारे टेकनिकल पार्टनर है मिशन ग्यान बच्चों पढ़ रहे हैं कक्षा आटकी गणीतोर हमने शुरू किया है अध्याय त स्वास्ट प्रतिलो मननुपात में पूछा गया है कि कौण प्रतिलों मनुपात में है बताइया तो देखते पहला किसी कारे पर लगे वैक्तियों की संख्या और उस कारे को पूरा करने में लगा समय अब कोई कारे दिया गया है मानले GP को एकघर बन रहा है उसमें deed दस मज मजदूरों की संख्या कर दी 20 तो कम समय में घर पूरा हो रहा है। फिर मजदूरों की संख्या कर दी 30 तो और कम समय में घर बनके तयार हो जाएगा। और मजदूर बढ़ा दिये 40 मजदूर कर दिये तो और कम समय में घर बन जाएगा तो यहां हम क्या देखते हैं कि जैसे जैसे वेक्तियों की संख्या बढ़ रही है कारी जल्दी पूरा हो रहा है तो यही पूछा गया है कि वैक्तियों की संख्या और कारी पूरा करने में लगा समय एक दूसरे के क्या हो गए प्रतिलोम अनुपात में हो गए तो यहाँ पर क्या आएगा प्रतिलोम अनुपात तो यह पहला है प्रतिलोम अनुपात में है clear, समझ में आया, कैसे हो गया, प्रतिलों मनुपात, प्रतिलों मनुपात में यह होता है, एक राशी बढ़ती है, तो दूसरी राशी घटती है, दूसरा देखिए, एक समान चाल से, किसी यात्रा में लिया गया समय, और तय दूरी, एक समान चाल से, अगर कार चल रही है, तो दो गंटे में कितना है, जादा ही होगा, इसका मतलब जैसे, जैसे समय बढ़ता है, तय कि दूरी बढ़ती है, तो एक चीज बढ़ रही है, तो दूसरी भी बढ़ रही है, इसका मतलब यह प्रतिलों मनुपात में नहीं है, सीधे समानुपात में है, clear, तीसरा देखिए, खेती की गई भूमी का शित्रफल और काटी गई फसल, तो जितना शित्रफल या जितना खेत बढ़ा होगा, उतना ही उसके अंदर फसल जादा होगा सकते हैं, और जादा फसल कटेगी, तो इसका मतलब क्या हो रहा है, जो शित्रफल है, वह और काटी गई फसल, एक दूसर यात्रा में लिया गया समय और वाहन की चाल एक निशित यात्रा है निशित यात्रा मतलब आपका ये फिक्स है कि आपको जैसे जैपूर से जोदपूर जाना है ये फिक्स है अब लिया गया समय और वाहन की चाल तो जैसे जैसे आप वाहन की चाल बढ़ाते जाएंगे वैसे क्या करा? चाल बढ़ा दी 80 किलो मीटर प्रति गंटा, तो कम समय में आप क्या करेंगे जैपूर से? जोधपूर पहुच जाएंगे, इसका मतलब जैसे जैसे चाल बढ़ेगी लिया गया समय कम होगा, तो इसका मतलब ये दोनों किस में होंगे? चाल और लिया गया समय प्रति मनुपातमें है, आगे देखिए किसी संख्या और प्रतिव व्यक्त भूमी का शित्रफल मान लिज़े, बहरत की बात हो रही है तो जैसे जैसे जनसंख्या बढ रही है प्रतिव व्यक्ति जो शित्र फल वह किया होता जाएगा जैसे जैन संख्या बढ़ेगे किसी भी जगह की वैसे वैसे प्रतिवेक्ति शेत्रफल क्या होता जाएगा कम होता जाएगा तो इसका मतलब एक चीज बढ़ रही है जनसंख्या बढ़ रही है तो शेत्रफल क्या हो रहा है कम हो रहा है तो ये भी किसका उधारण हो गया प्रतिलोम अनुपात का तो पांचवा भी क्या है प्रतिलोम अनुपात का उधारण है समझ में आ गया तो आप यहां से चाट सकते हैं कि कौन सा प्रतिलोम अनुपात में है और कौन सा सीधा समानुपात में है चलते हैं अगले प्रेशन पर देखिए प्रेशन संख्या दो क्या दिया है एक टेली वीजिन गेम शो में रुपीज एक लाग की पुरसकार राशी विजेताओं में समान रूप से वित्रित की जानी है पुरसकार की राशी फेक्स है एक लाग रुपे नेमने लेखे सारने को पूरा कीजिए तथा ग्याद कीजिए कि क्या एक व्यक्तिगत विजेता को दी जाने वाली पुरसकार की धन राशी विजेताओं की संख्या के अनुक्रमानुपाती है या व्यूत्क्रमानुपाती है अब यहां पूछा गया है एक व्यक्तिगत विजेता को दी जाने वाली पुरसकार की धन राशी विजेताओं की संख्या के अनुक्रमानुपाती है या व्यूत्क्रमानुपाती है या आपको बताना है तो आप देखे सोचिए यदि एक विजेता हुआ तो उसको पूरी पुरसकार की राशी जो एक लाख रुपे है वो उसको दे दी जाएगी दो विजेता हुए तो क्या होगा पुरसकार की राशी उन दोनों में बढ़ जाएगी एक को पचास अजार दूसरे को पचास अज तीन विजेता हो गए तो क्या होगा पुरसकार की राशी अब इन तीन जनों में डिवाइड होगी मतलब पुरसकार की राशी क्या हो जाएगी पचास अजार से कम हो जाएगी, चार विजेता हुए तो और कम हो जाएगी, समझ में आ रहा है, तो इसका मतलब जैसे जैसे विजेताओं की संख्या बढ़ेगी, पुरसकार की राशी क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी, इसका मतलब पुरसकार की राशी और विजेताओं दो भी जेता तो 50,000 चार भी जेता तो कितनी होगी तो यह क्या है X1, Y1, X2, Y2, X3 Y3 ग्याद करना है Y4, Y5, Y6 और Y7 आपको ग्याद करने है यह clear है तो देखते हैं हल कैसे करेंगे हल माना की वीजेताओं की संख्या वीजेताओं की संख्या बराबर क्या मान लिया आपने? X और पुरसकार की राशी पुरसकार की राशी को आपने क्या मान लिया? Y मान लिया तब प्रश्ण अनुसार क्या हो जाएगा? तब प्रश्णा अनुसार यह X और Y में बन जाएगी टेबल विजेताओं की संख्या X मानिए एक थी तो पुरस्कार की राशी एक लाग क्लियर विजेताओं की संख्या दो ही तो पुरस्कार पचास पचास अजार का हो गया चार हुई तब आपको पूछा है यह क्या हो गया Y3 पूछा गया आपसे पांच अब और क्या पूछा है चार के बाद पांच आठ दस बीस पांच आठ दस और बीस विजेता हुए तो पुरस्कार की राशी कितनी होगी आपसे पूछा गया है क्लियर है यह टेवल तो इसको हल करने के लिए आप क्या लिखेंगे चूंकि X वर Y अभी हमने समझा के X वर Y प्रतिलोम अनुपात में है अतर क्या हो जाएगा हमने पढ़ रहा है प्रतिलोम अनुपात में यदि X वर Y हैं तो क्या होता है? X गुणा Y बराबर 8 होता है तो क्या लिख सकते है? अतर X1 Y1 बराबर X3 Y3 बराबर X4 Y4 यहीं होगा तो आप क्या लिख सकते है? आता X1 Y1 बराबर X3 Y3 होगा अब मान रख दीजिए X1 का मान कितना है 1 Y1 का मान एक लाग बराबर X3 का मान कितना है 4 Y3 पूछा गया है तो यहां से Y3 कितना आ जाएगा देखिए 4 गुणे में तो भाग में चला जाएगा पक्षांत्रन होने पर तो एक लाग बटा 4 आ गया 4 से काटेंगे 4 दूनी 8 दो बच गया यह 0 हो गया 20 चार पंजे 20 और यह पीछे 30 मतलब 25,000 रुपए यदि 4 विजेता है तो प्रत्य को कितना मिलेगा 25,000 रुपए इसी का दूसरा पार्ट यह तो पहला हो गया दूसरे के लिए क्या करेंगे x1 y1 बराबर क्या लेके चलेंगे x4 y4 x4 y4 ए तो यहां से देखिए मान रखते हैं एक गुणा एक लाग बराबर x4 की जगे है 5 गुणा y4 पूछा गया है यहां से y4 कितना आजाएगा y4 बराबर एक लाग बटा क्या आजाएगा 5 गुणे में था यह आगया बटे में 5 दूनी 10 यह हो गया 5 दूनी 10 और पीछे कितने 0 है 4 तो यह हो गया 20,000 रुपए यहां पर क्या आगया जब 5 विजेता है तो राशी और कम होगी 25 से किस पर आगया 20,000 रुपए पर अब आपसे पूछा है कि 8 विजेता होंगे तब राशी क्या होगी तो आगे हल करते हैं देखिए थर्ड थर्ड करने के लिए क्या करेंगे आप x1 y1 बराबर x5 y5 x5 y5 x1 कमान 1 y1 कमान 1,000,000,000 x5 क्या दिया गया है आठ तो आठ गुणा y5 y5 निकालना है आपको तो आठ गुणे में है उसको पक्षांतरन कर देंगे तो एक लाग के भाग में क्या आ जाएगा आठ काटते हैं आठ एकम आठ दो बचे यह हो गया 20 तो आठ दुनी हो गया 16 बचे 4 यह हो गया 4-0 मतलब 40 आठ गुणा 5 चालीस होता है और पीछे 2-0 तो कितने आ गये 12,500 रुपे आठ वीजेता होंगे तो प्रत्ते को कितना है मिलेगी धन राशी 12,500 रुपे क्लियर तो इसका अगला पार्ट क्या पूछा गया आपसे 10 वीजेता होने पर पुरसकार की राशी पूछी है तो दिखेए 4 x1 y1 बराबर x6 y6 हो जाएगा मान रख देते हैं यह तो वही है एक और एक लाग x6 10 और y6 पूछा गया है यहाँ से y6 निकालेंगे एक लाग के भाग में क्या आ जाएगा दस, एक जिरो से एक जिरो कट गया मतलब कितने रुपे आया है दस हजार तो प्रत्य को कितनी राशी मिलेगी दस हजार रुपे इसका ही पांचवा भाग पूछा गया है आपसे X1, Y1 बराबर X7, Y7 यह वही एक और एक लाग और X7 का मान दिया गया है जब 20 विजेता हो तो 20 लिख देंगे X7 की जगे Y7 धन राशी पूछी गई है तो Y7 बराबर एक लाग बटा हो जाएगा 20 दो पंजे दस कितने रुपे मिलेंगे प्रत्य को? 5,000 रुपे इसका मदलब जब 20 विजेता होते हैं तो कितने रुपे मिलते हैं? प्रत्य को 5,000 रुपे क्लियर हुआ, समझ में आया जैसे जैसे विजेताओं की संख्या बढ़ रही है धन राशी घट रही है क्लियर? चलते हैं आगले प्रेशने पर प्रेशने संख्या तीन देखी क्या है? रहमान तीलियों या डंडियों का प्रयोग करते हुए एक पईया बना रहा है तीलियों से एक पईया बना रहा है वस समान तीलिया इस प्रकार लगाना चाहता है कि किन ही भी क्रमागर तीलियों के युगमों के बीच के कोण बराबर रहे दिखे कैसे बनाया है यह तीलिया लगाई इसने और क्या बनाया है पईया तो इसने यह बताया है कि दो तीलियों के बीच में जो कोण है वो बराबर बन रहा है यहां 90-90 बन रहा है clear है आगे क्या क्या तीलियों की संख्या बढ़ाई तो यह कौन कम हो गया फिर तीलियों की संख्या बढ़ाई तो यह कौन और कम हो गया समझ में आ रहा है तो जैसे जैसे तीलियों की संख्या बढ़ रही है हम क्या देखते हैं इनके बीच में बने कौन कम होते जा रहे हैं तो यहां क्या पूछा है देखो निमने लिखित सार्णी को पूरा करके उसकी साहता कीजिए तो तीलियों की संख्या देखिए चार छे आठ दरस बारा बढ़ रही है तो क्रमागर तीलियों के एक यूग के बीच का जो कौन है व बढ़ रही है उनकी बीच का जो कौन है वह कम होता जा रहा है जो आपको चितर से समझ में आएगा देखिए पहले यह चार तीली से जब बनाया है तो बीच के कौन है 90 डिगरी के 6 तीलियों से बनाया तब हो गया 60 डिगरी का अब 8 तीली है तो और कम हो जाएगा तो यह आ होता जा रहा है अब इसमें दो प्रेशन तीन प्रेशन आप से और भी पूछे गए है तो पहले हम इस साड़नी को फूरा करते हैं वाई 3 वाई 4 और वाई 5 का मान लिकालते हैं देखिए इसका हल माना की तीलियों की संख्या तीलियों की संख्या बराबर आपने मान लिए x और उनके मध्य कौण और उनके मध्य कौण बराबर आपने मान लिया Y दो क्रमागत तीलियों के बीच का कोण मान लिया आपने Y तब प्रशना अनुसार क्या है तब प्रशना अनुसार टीबल बन जाएगी X और Y में ये X और ये Y जब तीलिया थी 4 तो कोण था 90 डिगरी तीलिया थी 6 तब कोण हो गया 60 डिगरी ये दिया गया है 4 थी तब 90, 6 थी तब 60 अब पुछा है 8, 10 और 12 के लिए 8, 10 और 12 के लिए आपसे पुछा है Y3, Y4 और Y5 का मान क्लियर अब आप क्या लिखेंगे चूर की X ववाए प्रतिलोम अनुपात में है अतर क्या हो जाएगा X1, Y1 बराबर X3, Y3 ये तो हम जानते ही है तो आगे करते हैं हल देखिए पहला कर रहे है X1, Y1 बराबर X3, Y3 मान रख देते हैं X1 कितना दिया गया है देखिए 4 और 90 तो 4 गुणा 90 बराबर X3 X3 है 8 और Y3 पूछा गया है यहां से Y3 निकाल सकते हैं इस 4 गुणा 90 के वटे में क्या आ जाएगा जो 8 गुणे में था वो भाग में आ गया किया देखिए 4 एकम 4 4 दूनी 8 2 से 90 काटा 45 इसका मतलब Y3 कितना हो गया 45 डिगरी इसका मतलब 8 तीलिया होने पर 2 क्रमागत तीलियों के बीच का जो कौन है वो कितना आ जाएगा 45 डिगरी का क्लियर अब पूछा है यदि तीलियों की संख्या 10 कर दी जाए तो दीखिए दूसरा X1 Y1 बराबर X4 Y4 ये तो वही ये 4 और 90 और ये हो गया है 10 तीलिया और Y4 पूछा गया है आपसे तो Y4 कितना हो जाएगा 4 गुणा 90 के भाग में आ जाएगा ये वाला 10 1 0 से 1 0 9 जोग 36 इसका मतलब कितने डिक्री का कोण हो जाएगा 2 क्रमागर तीलियों के बीच 36 डिक्री का जबकि तीलियों की संख्या कितनी है 10 इसी का थर्ड पार्ट X1 Y1 बराबर X5 Y5 मान रखते हैं ये तो वही है 4 और 90 X5 का मान कितना है देखिए 12 12 तीलिया है Y5 पूछा गया है तो Y5 यहां से कितना हो जाएगा 4 गुरा 90 12 आ गया भाग में 4 से कट रहा है 4 एकम 4 4 तीया 12 3 तीया 9 0 मतलब 30 डिक्री 12 तीलिया लेंगे तो प्रतिक 2 क्रमागर तीलियों के बीच में कितने डिक्री का कोण बनेगा 30 डिक्री का क्लियर है समझ में आया अब दिखिए क्या क्या प्रेशन पूछे गए पहला क्या तीलियों की संख्या और क्रमागर तीलियों के किसी युग में के बीच का कोण प्रतिलोम अनुपात में है तो पहले में लिखेंगे हाँ तीलियों की संख्या तीलियों की संख्या व मध्य का कौण प्रतिलोम अनुपात में है क्लियर दूसरा प्रेशन क्या दिया गया है देखिए 15 तीलियों वाले एक पहिए के क्रमागर तीलियों के किसी यूग्म का कौन परिकलित कीजिए 15 तीलिया मतलब X का मान आपको दिया गया है 15 देखिए हल दूसरा पूछा गया जो प्रशन है उसमें दूसरा क्या दिया गया है X का मान X बराबर दिया है 15 तो Y का मान आपको पूछा गया है तो क्या लिख देंगे हल चूंकि x वो y प्रतिलों अनुपाद में हैं अतह क्या हो जाएगा x1 y1 बराबर xy यह कोई भी xy दिये गए तो देख लीजे x1 y1 का मान तो यह क्या hr तीली 90 डिगरी का कोण यही पूछा यही था x1 y1 का मान 4 और 90 बराबर x x का मान है अब 15 तीलिया तो y उनके बीच का कोण पूछाएं यहां से y कितना आ जाएगा 4 गुणा 90 के बटे में आ जाएगा 15 चंग 90 तो 6 चोग 24 इसका मतलब 2 तीलियों के बीच का कोण कितना हो जाएगा 24 डिगरी अब देखिए तीसरा प्रेशन जदी क्रमागत तीलियों के प्रतेक युगमत के बीच का कोण 40 डिगरी है तो आवशक तीलियों की संख्या कितनी होगी बीच का कोण दिया गया है मतलब y दिया गया है आपको 40 डिगरी तब x पूछा है तो देखिए इसका तीसरा भाग y बराबर 40 डिगरी तब तीलियों की संख्या कितनी होगी तो क्या लिख देंगे हल में चूंकि x1 y1 बराबर क्या है xy यह तो आपने बता दिया प्रतीलों मनुपात में तब क्या हो जाएगा 4 गुणा 90 बराबर x पूछा है y बराबर 40 तो यहां से x कितना हो जाएगा चार गुणा 90 के बटे में आ जाएगा 40, 10 से 10, 4 से 4 मतलब 9 तीलिया इसका मतलब 9 तीलिया होगी तब उनके बीच में कितने डिगरी का कोण होगा 40 डिगरी का कोण होगा कलीर हुआ प्रैश्न अच्छे से समなज में आया है चलते हैं अगले प्रैश्न पर प्रैश्न संख्या 4 दिख jersey क्या दिया गया यदी किसी डिवे की मिठाय को 24 बट्चों में बाटा जाए तो प्रत्य को पांच मिठाईया मिलती है कोई मिठाई यिदी 24 बच्चों को बाटे तो प्रत्येक बच्चे को 5 मिठाई मिल रही है तो रही है कि पहले 24 बच्चे है तो 5 मिठाई ने क्या किया बच्चों को कम कर दिया 20 बच्चे कर दिये तो प्रतेग बच्चे को मिठाईयों की जो संख्या थी वह मिलने वाली मिठाई की संख्या क्या होगी बढ़ेगी या घटेगी बढ़ेगी पहले आपके पास यह अगर मान लीजे कोई दब्बा है जिसमें 6 मिठाई दो जने में बाटनी है तो क्या क्या हो जाएगी एक को तीन और दूसरे को भी तीन अब आपको बाटनी है यदि एक आदमी को तो पूरी छे इसी को मिल जाएगी तो इसका मतलब क्या हो रहा है बच्चों की संख्या यदि कम हो रही है तो मिलने वाली मिठाई की संख्या क्या हल माना की बच्चों की संख्या को हमने मान लिया है एक्स और प्रत्यक बच्चे को मिलने वाली मिठाई की संख्या मिठाई की संख्या को हमने क्या मान लिया यहां तक लियर है तब प्रश्न अनुसार क्या हो जाए का टेबल क्या बनेगी तब प्रश्न अनुसार देखिए टेबल बन जाएगी एक्स और वाय में यह एक्स और यह वाय एक्स क्या माना है बच्चों की संख्या तो बच्चों की संख्या जब 24 थी तो मिठाई कितनी मिल दी थी प्रत्य बच्चे को 5, अब बच्चों की संख्या हो गई 20, तो प्रत्य बच्चे को कितनी मिठा ही विलेगी? Y2 मान लिया, यह हो गए X1, Y1, यह हो गए X2, Y2, अब यहां क्या लिखेंगे? चुंकि X, Y प्रतिलोम अनुपाथ में है, यह हो गए S TV, यह हो गए X, Y2, अनुपाथ में है, यहां तो हमने पता है कि प्रशनावली 12.2 के प्रशन है, इसलिए प्रतिलोम अनुपाथ के प्रशन है मनुपात में है या प्रतिलों मनुपात में है clear तो आप दीखते हैं आगे अतर x1 y1 बराबर x2 y2 दिखिए x1 24 y1 5 x2 20 y2 पूछा गया है तो यहां से y2 कितना हो जाएगा 24 गुणे 5 के भाग में आ जाएगा यह जो 20 गुणे में हैं काटते हैं 5 एकम 5 5 चोग 20 4 से 6 चोग 20 तो y2 बराबर कितना आ जाएगा 6 इसका मतलब प्रतिक बच्चे को अब कितने मिठाई मिलेगी 6 पहले कितने मिल रही थी 5 तो क्या लिख देंगे अतर प्रतिक बच्चे को 6 मिठाई मिलेगी क्लियर बच्चों की संख्या कम हुई तो मिठाई की संख्या क्या हो गई बढ़ गई पहले 5 थी अब हो गई 6 क्लियर है ये हल समझ में आया अच्छे से तो अब हम हल करेंगे आगिक का प्रेश्न प्रेश्न संख्या 5 देखिए 5 एक किसान की पशु शाला में 20 पशु के लिए 6 दिन का परियाप्त भोजन है यदि इस पशु शाला में 10 पशु और आ जाएं तो ये भोजन कितने दिन तक परियाप्त रहेगा तो देखिए पहले 20 पशु थे वो 6 दिन तक खाना खा सकते थे अब क्या किया 10 अब कम दिनों में खतम हो जाएगा पहले 6 दिन चलता था तो अब कम दिन ही चल पाएगा यह हम पहले भी समझ चुके हैं एक होस्टल में बच्चों की संख्या बड़ी थी तो भोजन कितने दिनों के लिए परियाप था वह संख्या कम हो गई थी वही चीज यहां पर हो रह माना की पश्यों की संख्या बराबर एक्स मान लिया और क्या मान लेंगे भोजन के लिए परियाप्त दिनों की संख्या बराबर मान लिया हमने y तब प्रशन अनुसार टेबल बनेगी तब प्रशन अनुसार क्या हो जाएगी यहां लिग दीजी एवं X और Y में एक टीवल बन जाएगी पहले कितने पशु थे? 20 तब भोजन कितने दिन चल रहा था? 6 दिन अब 10 पशु ओ रहा गए मतलब 30 30 पशु हो गए तो भोजन कितने दिन चलेगा वो आपसे पूछा गया है मतलब Y2 पूछा गया है clear? अब हम यहां क्या देखते हैं कि X और Y प्रतिलोम अनुपात में हैं अध़र क्या हो जैगा X1 Y1 बराबर X2 Y2 हो जाएगा हम जानते ही हैं यह तो देखिए X1 Y1 के मान रखते हैं 20 गुणा 6 बराबर x2 30 और y2 आपसे उचा गया है तो y2 यहां से कितना हो जाएगा 20 गुणा 6 के भाग में क्या आ जाएगा यह गुणे वाला 30 यह कड़ गया तो यह देखिए 3 एकम 3, 3 दूनी 6 तो y2 बराबर कितना आ गया 2 दूनी 4 मतलब जो भोजन सामगरी 6 दिन चल रही थी वह अब सिर्फ कितने दिन चलेगी 4 दिन चार दिन के भीतर ही वह खतम हो जाएगी समझ में आया प्रश्न पाच्वा तो उम्मीद करते हूँ इस सभी प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आये होंगे अगले वीडियो में मिलते हैं आगे की प्रश्नों के साथ तब तक जुड़े रहिए धन्यवाद